तो हलो मैं रेटर फैमली φाइल दोस्तो होंडा कांपणी अपनी SP 125 के बहुती ज़धा शादार स्पोर्ट मोडल को इंडियन टुलर मार्केट में बहुती जल्द लोंज करने के लिए जा रही है अब Honda Company बहुत ही जल्दा अपनी SP 125 को बहुत ही जदा शानदार न्यू स्पोर्टी लुक के साथ इंडिया में लोंज करने वाली है Company Bike में बहुत सारे ने चेंजिस करने वाली है बहुत सारे ने अपडेट करने वाली है जो कि आजք की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं और साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूं कि ये बाइक इंडिया में कब तक लोंच होने वाली है तो सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रही हैगा तो without any wasting time let's get start the video दोस्तो वीडियो की शुरुआत करते हम बाइक के सबसे पहले update के बारे में बाइक का सबसे पहला changes होगा बाइक के front red light में Company bike की front red light को change करकर bike में बहुत ही ज़धा शानदार एलेडी एलेड का set up provide करवाने वाली है इसके अलावा Company bike के इंटनर को change करकर bike में LED इंटनर का set up provide करवाने वाली है और bike के rare में आपको काफ़ी ज़धा शानदार LED टे एलेड का set up भी देखने के लिए मिलेगा company bike में बहुत जदा शांदार TFT डिस्पेले वाला digital meter console bike में provide करवाने वाली है इसके अलावा company bike के fairing के design को change करने वाली है bike में काफी जदा sporty और aggressive fairing का design देखने के लिए मिलेगा जो पहले के मुकाबबले bike में काफी बड़िया look देने वाला है इसके लावा company bike के braking को भी update करने वाली है bike के front में अब आपको single display के साथ single channel ABS का feature देखने के लिए मिलेगा इसके लावा bike के engine की power को भी company enhance करने वाली है bike में आपको पहले के मुकाबले काफी जदा powerful engine देखने के लिए मिलेगा bike में आपको 124.9CZ का single cylinder 4-stroke 3-wall engine देखने के लिए मिलेगा जो की काफी अची power को produce करने वाल है और अगर हम bike के suspension setup के बारे में बात करें तो bike के front में टेलिसकोबिक fork और bike carrier में monoshock suspension का setup देखने के लिए मिलेगा company bike को बहुत ही जदा शांदार ने color combination के साथ इंडिया में लोंच करने वाली है bike का जो price है वो पहले को मुकाबले आपको 3-4,000 रुपे जदा देखने के लिए मिलेगा और ये bike इंडिया में बहुत ही जल्द 2025 के मिर तक इंडिया में लोंच होने वाली है बाकी दोस्तों इस bike को लेकर आपका क्या opinion है ये bike आपको कैसे लगी मुझे comment box में comment करकर बताना बिल्कुल भी न बुलें अगर आपको आज की वीडियो चलेगी है तो वीडियो को like करने के साथ चैनल को subscribe करके bell icon को press करना बिल्कुल भी न बुलें आज की इस वीडियो को एड़ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो मिलते हैं आप सिकूर आपसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए तेल दिन बायो टेकिया